राम राम भाई सभी को। आज मैं आया हूँ एक बहुत ही खूबसूरत जगह में रीवा की, शायद आपको महसूस हो रहा हो, जी हाँ मैं आया हूँ रतेहरा तालाब में और आपको दिखाऊंगा यहाँ के सौंदर्यीकरण का कार्य। सबसे पहले आपका ध्यान डलवाना चाहूँगा इस सेल्फी पॉइंट पे, जहाँ पे ये हमारा रीवा रतहरा तालाब। देखिए अंदर जाने के लिए प्रॉपर सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, किस तरीके से यहाँ पे हैच बनाया गया है। ये हमारे रतहरा तालाब का जो मेन गेट है वो आपको दिखाई दे रहा है। तालाब के बाहर ही आपको मिल जाती है यहाँ पे पार्किंग सुविधा। हो गया, आप सीढ़ी के थ्रू मेन गेट से अंदर जा सकते हैं। जो सीढ़ी ना चढ़ पा रहा हो उसके लिए प्लेन रास्ता भी बनाया गया है। तो ये रतहरा तालाब का बोर्ड दिखाई दे जाता है। तो ये आप अभी अंदर प्रवेश कर चुके हैं। पहले मैं आपको इस तालाब का सराउंडिंग दिखा रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको इसकी खासियत बताऊंगा और दिखाऊंगा किस तरीके का यहाँ पे काम हो रखा है। तो आपको फवारा पॉइंट भी दिखाई दे रहा है और उसके अगल बगल लगी है लाइट। टोटल पांच वैसे पॉइंट बने हुए हैं। इनमें दोस्तों इसके बीच से पानी निकलेगा और अगल बगल उसमें लाइट पड़ेगी। ये फिनिशिंग को कितने तरीके से इसे फिनिशिंग दी गई है। इसके अगल बगल में जो घास वगैरह आपको दिखाई दे रहा है, जो किनारे किनारे में सो पीस वाले फूल लगे, नीचे हैच में यहाँ भी डेकोरेटिव टाइप के प्लांट्स लगे। उसके साथ ये पोल देखिए, शाम के टाइम जब आप यहाँ आते हैं तो यहाँ का नज़ारा आपको और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे। प्लांट्स को लगाया गया है, हालांकि ये अभी छोटे छोटे हैं, लेकिन इनमें ज़रा देखिए पानी वगैरह प्रॉपर दिया जाता है ताकि ये अच्छे से ग्रो कर सके। तालाब के चारों ओर आपको ये रेलिंग दिखाई दे जाएगी ताकि यहाँ पे किसी भी किस्म की दुर्घटना ना हो सके और बचाव के नजरिए से भी ये एक बहुत अच्छा कदम हो सकता है। ये पाइप लगी हुई है ताकि बरसात के टाइम पे जब इस जगह पे पानी भरे, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊंचाई है, यहाँ से पानी जब नीचे की ओर जाएगा तो प्रॉपर इस पाइप में जाते हुए प्रॉपर उतर जाएगा तालाब में। इस लाइटिंग व्यवस्था की अगर बात करें दोस्तों, जो आपको मेरे पीछे नजर आ रही है, ये ऐसा नहीं कि एक दो जगह लगी है, ये पूरे तालाब में सराउंडिंग में आपको दिखाई दे जाएगी। और इन बड़ी लाइट्स के साथ साथ ये छोटी डेकोरेटिव लाइट्स भी लगी हुई हैं और उसके साथ साथ ये प्लांट्स भी आपको दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ में ये जो आपको एरिया दिखाई दे रहा है, यहाँ पे जो घास है वो लगाने का कार्य पूरा हो चुका है, जिसे प्रॉपर पानी दिया जाता है। इन साइड पे ये जो बाउंड्री है ये भी कितनी खूबसूरत है और इसमें पेंट भी कितना अच्छा किया गया है। इस तालाब की सौंदर्यता देखते देखते अगर आपको ये महसूस हो कि अब आपको आराम करना चाहिए तो यहाँ पे बैठने की व्यवस्था भी बहुत बेहतरीन बनाई गई है। आपको मेरे पीछे दिखाई दे रहा है यहाँ पे बनाई गई है वो दुकानें, हालांकि ये तालाब अभी स्टार्ट नहीं। दोस्तों अगर यहाँ बात की जाए तो एक दो दुकान नहीं, कई दुकान, क्योंकि आज के टाइम पे इस तालाब का काम अभी पूरा नहीं हुआ है। तो ये आपको गेट मिलने वाला है जिससे आप इसके और नीचे पे जा सकते हैं। हो सकता है कल को यहाँ पे वोटिंग सुविधाएं भी दी जाएं तो उस टाइम पे यहीं से ये गेट ओपन होगा, यहाँ से वोटिंग के मजे ले सकेंगे। तो यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर लगा है, लेकिन उससे भी अच्छी बात ये है कि प्रोटेक्शन के नज़रिए से चारों तरफ से ये क्लोज है, ताकि जो छोटे बच्चे अगर यहाँ कहीं घूमने आएँ तो जाके कोई तार वार पकड़ ना लें, जिससे किसी भी प्रकार की हताहत ना हो सके। दोस्तों अगर इस तालाब की बात की जाए तो ये रीवा का तीसरा सबसे सुंदर तालाब बनने वाला है। जी हाँ, आपको पता है सबसे पहले रानी तालाब, उसके बाद चिरहुला वाला और उसके बाद ये हमारा रतहरा तालाब। कार्यगति की बात करें तो थोड़ा स्लो हो गई थी, लेकिन जब से मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री श्री राजेंद्र शुक्ला जी बने हैं तब से इसके कार्य में बहुत ज्यादा तेजी आई है। हर जगह पे यहाँ पे बैठने की व्यवस्थाएं बनाई गई हैं, हर जगह डेकोरेशन के तौर पे तरह तरह के पौधे, फूल वगैरह हर चीज़ के पौधे यहाँ पे लगाए गए हैं, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। पीछे लगातार यहाँ तालाब में पानी फिल किया जा रहा है और ये पानी सीधे जा रहा है तालाब के अंदर। इसके साथ ही आपको एक छोटा सा ब्रिज दिखाई दे रहा है जो कि यहाँ फुटवे के बीच में बना है। यहाँ के फुटवे की बात करें जहाँ पे आप चल रहे हैं तो जरा देखिए कितने बेहतरीन ढंग से इसे बनाया गया है। दूर तक देखेंगे आपको पूरे इस बड़े से एरिया में सेम यही चीज बनाई गई है। तो अगर कार्य की बात की जाए तो जैसे मैंने कहा था कि यहाँ पेड़ पौधों और घासों में जो पे पानी देने की व्यवस्था है वो बहुत अच्छी की गई है। लगातार आप देख रहे हैं मेरे पीछे किस तरीके से पाइप के थ्रू ये जो फुटवे के बगल में गार्डन एरिया बना है उसमें लगातार पानी दिया जा रहा है। जब ये तालाब का निर्माण किया जा रहा होगा तो बीच में कहीं ना कहीं ये पेड़ पड़ा होगा। बनाने वाले की समझदारी देखिए दोस्तों, एक पेड़ को बड़े होने में लगभग पाँच से दस वर्ष का समय लगता है। तो इस पेड़ को ना काटते हुए इसको वहीं पर रहने दिया गया है और इस तालाब का कार्य पूरा किया गया है। इस रतहरा के खूबसूरत से तालाब की तो क्योंकि आज के टाइम पे इसका कार्य चल रहा है इसलिए अभी अगर आप यहाँ घूमने आते हैं तो आपका किसी भी टाइप का फेयर वगैरह नहीं लगता। लेकिन एक बार अगर ये कंप्लीट बन जाएगा तो मुझे जैसा कि लगता है और जैसा कि रिपोर्ट्स में आ रहा था, यहाँ के फेयर के बारे में भी चर्चाएं शुरू हो जाएंगी। दोस्तों आपका ध्यान डलवाना चाहूँगा इन जन सुविधाओं में जहाँ पे महिला, पुरुष और दिव्यांग प्रसाधन की सुविधाएं दी गई। खूबसूरत से तालाब में पुरुष प्रसाधन, दिव्यांग प्रसाधन और महिला प्रसाधन के लिए सेपरेट तौर पे जगहें बनाई गई हैं। पहले आपको दिखाई दे रहा है गार्ड रूम, ये आपको दिखाई देता है पुरुष प्रसाधन, बगल में आपको दिखाई दे जाता है महिला प्रसाधन। जो हमारे हैंडीकैप्ड पर्सन होते हैं उनके लिए व्यवस्था की गई है। तो अगर यहाँ दुकानों की बात की जाए तो आठ आठ दुकानें तालाब के दोनों तरफ बनाई गई हैं। तो अगर आप रीवा वासी हैं तब तो आप बखूबी समझ ही चुके होंगे कि ये तालाब कहाँ पे स्थित है। लेकिन अगर आप रीवा के बाहर से इस तालाब में घूमना चाहते हैं तो आपको बताना चाहूँगा, जब आप सिरमौर चौराहे से प्रयागराज रोड चलते हैं तो वहाँ पे आपको मिलता है रतहरा बाईपास और उसके पहले आपको पड़ता है रीवा आरटीओ। रीवा आरटीओ से लगभग 200 से 300 मीटर पहले आपको रोड के बाएं ओर पे मिल जाएगा ये खूबसूरत सा रतेहरा तालाब। दोस्तों इस रतहरा तालाब से रीवा की खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको ये रतहरा तालाब कैसा लगा, आपको और क्या लगता है कि यहाँ पे और क्या-क्या काम किया जा सकता है जिसके कारण ये तालाब और भी ज़्यादा खूबसूरत बन सकता है।